सोमवार को Aam Aadmi Party सरकार बनाने का दावा क्या पेश कर सकती है? देखते हैं इसी से जुड़ी खबरें। दिल्ली में Aam Aadmi Party की सरकार बनने के सारे संकेत साफ हो गए। 6 लाख से ज्यादा एसएमएस और अब तक हुई सभी जनसभाओं में दिल्ली की जनता ने Aam Aadmi Party को सरकार बनाने के पक्ष में राय दी है। अब तक Aam Aadmi Party ने 24 सभाएं कर ली हैं। aajtak पर हम लगातार Aam Aadmi Party की सभी जनसभाओं पर नजर बनाए हुए हैं। हालांकि दूसरी तरफ Aam Aadmi Party पर हमले भी तेज हो गए हैं। किरण बेदी से लेकर बीजेपी ने भी Aam Aadmi Party पर तीखे हमले किए हैं। उनके पास सिर्फ कल शाम तक का वक्त है, जिसके बाद पार्टी को सोमवार को उपराज्यपाल से मिलना है। कुछ देर बाद बुराड़ी में भी Aam Aadmi Party की सभा होने वाली है, हम आपको वहां पर भी लिए चलेंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको सुनाते हैं कि सरकार बनाने के संकेतों के बारे में मनीष सिसोदिया का क्या कहना है। उनसे कुछ देर पहले बात की हमारे संवाददाता अनुराग ढांडा ने।
दिल्ली के अलग अलग हिस्सों से लगातार जनमत संग्रह के नतीजे आ रहे हैं। Aam Aadmi Party को अब तक 10 से ज्यादा जगहों से हाँ में जवाब आ चुका है। मनीष सिसोदिया हमारे साथ मौजूद हैं। मनीष, बहुत सारी जगहों से जवाब आ रहा है और लगभग सब जगह से हाँ में जवाब आ रहा है, तो ये तय माना जाए कि अब सरकार बनाने जा रहे हैं?
अगर 272 जगहों में से अधिकतर जगह से हाँ में जवाब आता है तो फिर तो तय करना होगा कि सरकार बनानी है और हम पीछे नहीं हटेंगे इसमें।
मनीष, रविवार तक ये पूरा आ जाएगा फैसला लोगों का। आप कह रहे हैं सोमवार की सुबह ऐलान करेंगे, चिट्ठी लेकर कब जाएंगे एलजी के पास?
अगर सोमवार की सुबह बैठक में फैसला होता है और सारे नतीजों के बाद, तो उम्मीद करेंगे कि फिर सोमवार को ही एलजी साहब से मिला जाए और उन्हें बता दिया जाए अपना फैसला, जनता का ये सारा फैसला उनको बता दिया जाए और उसके बाद आगे की कार्रवाई शुरू की जाए।
मनीष, जिस तरीके की आपकी राजनीति रही है, अमूमन जब मुख्यमंत्री शपथ लेते हैं तो कोई सभागार में लेता है, कोई खुले मैदान में लेता है। आप लोगों की जिस तरीके की राजनीति रही है उस हिसाब से आप लोगों की क्या सोच करके जाएंगे आप लोग?
पता नहीं, अभी इस बारे में कोई फैसला नहीं हुआ, लेकिन मेरी अपनी व्यक्तिगत राय यह है कि जिन कार्यकर्ताओं ने दिन रात मेहनत एक करके एक एक वोट के साथ संवाद किया है, एक एक वोटर के साथ संवाद किया है, उन कार्यकर्ताओं के बीच में शपथ हो। वो बाहर से टीवी से ना देखें, बल्कि वो उस ऐतिहासिक घटना के गवाह बने और वहाँ खड़े हों, वहाँ साथ खड़े हों। बंद कमरों से वो फैसले ना हो, बंद कमरों में शपथ ग्रहण ना हो, लेकिन अंतिम फैसला लिया जाएगा और उसके बाद चर्चा होगी। लेकिन मैं चाहूँगा कि बाहर हो।
क्या वो खुला मैदान रामलीला मैदान जैसा हो, क्योंकि 29 तारीख की आप बात करते हैं तो भी रामलीला मैदान की बात करते हैं, क्या उसे एक यादगार बनाने के लिए रामलीला मैदान का इस्तेमाल करेंगे?
रामलीला मैदान, जंतर मंतर, गांधी समाधि, ये ऐसे देश के लिए ऐतिहासिक जगह हैं और इस आंदोलन के लिए बहुत ऐतिहासिक जगह हैं। यहाँ पर अगर कहीं शपथ ग्रहण होता है तो कहीं ज़्यादा अच्छा होगा।
मनीष, मान लीजिए सरकार आपकी बनती है, जो कि अब साफ लगभग दिख रहा है कि लोगों का रुझान उसी तरफ आ रहा है, तो पहली कोशिश क्या होगी? 29 तारीख का तो डेडलाइन अब आप लोग मीट नहीं कर पाएंगे जन लोकपाल के लिए, तो क्या माना जाए कि कितने कितने दिनों में पहली चीज क्या होगी? जन लोकपाल ही होगा या पहले और कुछ चीज इंप्लीमेंट करेंगे?
अगर सरकार बनती है तो सबसे पहला कमिटमेंट लोकपाल का है।
लोकपाल 15 दिन के अंदर बनेगा, ये हमने पहले भी कहा था और अभी भी हम कह रहे हैं कि अगर सरकार बनती है तो विधानसभा की विशेष बैठक बुला के 15 दिन के अंदर दिल्ली का लोकपाल कानून पास किया जाएगा।